दोस्तों, cricket के ग्राउंड पर गर्मा गर्मी एंड एटीट्यूड भरी स्लेजिंग तो अक्सर देखने को मिलती ही है, लेकिन कई बार खिलाड़ी स्लेजिंग को पर्सनल ले लेते हैं और फिर बात आ जाती है सीधे रिवेंज पर, जिसमें बैट्समैन सिक्सर जड़कर अपना रिवेंज लेते हैं तो वहीं बॉलर घातक बाउंसर या यॉर्कर से अपना रिवेंज पूरा करते हैं। लेकिन cricket की हिस्ट्री में बॉलर्स द्वारा कुछ ऐसे खतरनाक रिवेंज लिए गए हैं जिसे आज भी याद किया जाता है। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम आपको बॉलर्स द्वारा लिए गए टॉप टेन ऐसे रिवेंज को दिखाएंगे जिसमें बॉलर्स ने सिक्सर का बदला विकेट लेकर लिया हो। तो बिना किसी देर के वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर टेन, दोस्तों कंगारू प्लेयर्स हमेशा से ही अपने स्लेजिंग और गर्मा गर्मी के लिए वर्ल्ड cricket में जाने जाते हैं, लेकिन यहाँ उनका पंगा वेस्ट इंडीज के बॉलर से था। दरअसल मौका था ऑस्ट्रेलिया और वेस्ट इंडीज के दरमियान चल रहे एक ओडीआई मैच का, जिसमें बॉलिंग पर थे घातक गेंदबाज Brett Lee and West Indies की तरफ से बैटिंग करने आए थे केमार रोच। तभी ब्रेट ली रोच को एक के बाद एक बाउंसर डालते हैं और उन्हें परेशान कर देते हैं। इसके साथ साथ ब्रेट ली रोच को स्लेजिंग भी करते हैं, जिससे केमार रोच का गुस्सा भी सातवें आसमान पर चढ़ जाता है। एंड इसके बाद ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करने आती है एंड जैसे ही ब्रेट ली स्ट्राइक पर आते हैं तभी केमार रोच उन पर बाउंसर की बौछार कर देते हैं और अपनी स्लेजिंग का कुछ ऐसा रिवेंज लेते हैं कि जिसे ब्रेट ली कभी नहीं भूल सकते। फाइनली ब्रेट ली को आउट होकर प्रेविलियन जाना पड़ता है। दोस्तों उस दिन केमार रोच ने पूरी ऑस्ट्रेलिया टीम को बता दिया था कि वेस्ट इंडीज में अभी भी उतना दम है जितना एटीज के दशक में हुआ करता था। नंबर नाइन, दोस्तों इसमें कोई शक नहीं है कि विराट कोहली और ईशांत शर्मा एक अच्छे दोस्त हैं, क्योंकि दोनों ही खिलाड़ी दिल्ली से आते हैं और दोनों ने दिल्ली के साथ एक साथ खेलना शुरू किया था। लेकिन आईपीएल 2024 के इस मैच में दिल्ली और बेंगलुरु का मैच चल रहा था, जहां दिल्ली के लिए गेंदबाजी कर रहे थे ईशांत शर्मा और बल्लेबाजी पर थे विराट कोहली। तभी विराट कोहली ईशांत शर्मा के एक ओवर में पहले चौका जड़ते हैं और फिर अगले ही बॉल पर एक जबरदस्त सिक्स जड़ देते हैं, लेकिन फिर अगले ही बॉल पर ईशांत शर्मा विराट कोहली को आउट कर देते हैं। विराट को आउट करने के बाद बॉलर का उनको कुछ कहना किसी भी गेंदबाज के बस की बात नहीं है, पर यहाँ विकेट लेने के बाद भी ईशांत शर्मा और विराट कोहली में काफी खुशनुमा माहौल देखने को मिला। हालांकि इसके बावजूद ईशांत शर्मा ने विराट कोहली से अपना रिवेंज पूरा कर लिया। नंबर एट, जब कोई बैट्समैन किसी बॉलर को आसानी से सिक्सर जड़ देता है तो उसका रिएक्शन वैसा ही होता है जैसे एग्जाम के बाद टॉपर का। ऐसा ही कुछ हमें देखने को मिला जब दीपक चाहर के आगे बैटिंग कर रहे थे मार्टिन गुप्टिल। तभी चाहर की एक बॉल पर मार्टिन गुप्टिल आसानी से छक्का जड़ देते हैं और आंखों ही आंखों में बहुत कुछ कह देते हैं जो दीपक चाहर को बिल्कुल पसंद नहीं आता और वो गुप्टिल से रिवेंज लेने की सोच लेते हैं। आफ्टर then हुआ ये कि अगले ही बॉल पर दीपक चाहर गुप्टिल को आउट कर देते हैं और आंखों ही आंखों में अपने बदले का इजहार कर देते हैं। नंबर सेवन, दोस्तों आपने cricket के इतिहास में बहुत से रिवेंज देखे होंगे, लेकिन पीएसएल के दौरान एक ऐसा रिवेंज सामने आया जिसमें पूरे चार साल बाद पुरानी दुश्मनी देखने को मिली। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं बेन कटिंग वर्सेस सोहेल तनवीर की, इन दोनों की बैटल शुरू होती है 2018 में, जब सीपीएल के एक मैच में बेन कटिंग को आउट कर सोहेल तनवीर उन्हें अपनी मिडल फिंगर दिखा देते हैं। लेकिन बेन कटिंग इस मोमेंट को अपने जहन में बैठा लेते हैं और फिर चार साल के लंबे इंतजार के बाद फिर उनका सामना होता है सोहेल तनवीर से। दरअसल इस बार बेन कटिंग ने सोहेल तनवीर के ओवर में लगातार तीन छक्के जड़े एंड फाइनली तीसरे छक्के जड़ने के बाद बेन कटिंग अपने अंदाज में सोहेल तनवीर को मिडल फिंगर दिखाते हैं। लेकिन आखिरी ओवर में बेन कटिंग नसीम शाह की बॉल पर सोहेल तनवीर को कैच थमा बैठते हैं एंड तनवीर भी कैच पकड़ने के बाद एक बार फिर से बेन कटिंग की तरफ मिडल फिंगर दिखाकर इशारा कर देते हैं कि ये बैटल उन्होंने जीत ली है। नंबर सिक्स, दोस्तों वैसे तो अक्सर ही cricket ग्राउंड पर सिक्सर लगते रहते हैं, लेकिन कई बार ये सिक्सर बॉलर के अंदर बदले की आग को पैदा कर देते हैं और अगली ही बॉल बैटर को यॉर्कर या फिर खतरनाक बाउंसर झेलनी पड़ती है। इनफैक्ट ऐसा ही कुछ पीएसएल के दौरान भी देखने को मिला, जब वहाब रियाज की एक बॉल पर अहमद शहजाद जोरदार सिक्स जड़ देते हैं, जो कि वहाब को बिल्कुल पसंद नहीं आता। और अगली ही बॉल वहाब इतनी खतरनाक बाउंसर डालते हैं कि अहमद के विकेट उड़ जाते हैं एंड इसके बाद वहाब का गुस्सा देखने लायक था। यहाँ तक कि बात इतनी बढ़ जाती है कि दोनों भिड़ भी जाते हैं, जिसके बाद बाकी खिलाड़ियों को वहाँ पे बीच बचाव करना पड़ता है। नंबर फाइव, दोस्तों चाहे आज के मॉडर्न cricket की बात करें या नाइन्टीज के cricket मैच की, आपको एग्रेशन में कोई कमी नहीं मिलेगी। और वहीं अगर बात इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के मैच की हो तो फिर खिलाड़ियों के बीच अलग ही एग्रेशन देखने को मिलता है। दरअसल इंडिया पाकिस्तान के एक मैच में ताबड़तोड़ बैटिंग कर रहे थे आमिर सोहेल, तभी इंडिया की तरफ से बॉलिंग के लिए आते हैं प्रशांत। तभी प्रशांत की एक बॉल पर आमिर जबरदस्त चौका जड़ देते हैं और उनको स्लेजिंग करने लगते हैं, लेकिन वो शायद नहीं जानते थे कि उनका सामना एक इंडियन बॉलर से है। और अगली ही बॉल पर प्रशांत सोहेल की गिल्लियां उड़ा देते हैं और अपनी स्लेजिंग का जबरदस्त रिवेंज भी ले लेते हैं। नंबर फोर, दोस्तों अगर कोई बैट्समैन किसी बड़े बॉलर को सिक्सर मारता है तो उसका कॉन्फिडेंस लेवल साथ में आसमान पर होता है, लेकिन कई बार ये ओवर कॉन्फिडेंस ही उसे महंगा पड़ जाता है। जैसे यहाँ देखिए, श्रीलंका वेस्ट इंडीज के दरमियान चल रहे इस मैच में Andre Russell yorker king Malinga को एक शानदार सिक्स चढ़ देते हैं और स्टाइल मारने लगते हैं, लेकिन भाई मलिंगा तो मलिंगा हैं। अगली ही बॉल मलिंगा एक घातक यॉर्कर डालते हैं और आंद्रे रसल चारों खाने चित हो जाते हैं और मलिंगा के सामने घुटने टेक देते हैं। यहाँ मलिंगा रसल को बता देते हैं कि उनको यूं ही यॉर्कर किंग नहीं कहा जाता। Number three, by the way दोस्तों, बांग्लादेशी प्लेयर हमेशा से अपनी स्लेजिंग और यूनिक नागिन डांस के लिए जाने जाते हैं। इनफैक्ट ऐसा ही कुछ हुआ इंडिया और बांग्लादेश के बीच चल रहे एक टेस्ट मैच में, जब लिटन दास और मोहम्मद सिराज के बीच काफी ज्यादा कहासुनी हो रही थी, जिसके बाद मियां भाई का खून खौल उठता है और अगली ही बॉल सिराज इतनी खतरनाक डालते हैं कि लिटन दास चारों खाने चित हो जाते हैं और उनकी गिल्लियां बिखर जाती है। इसके बाद मियां भाई का एग्रेशन तो देखने को मिलता ही है, लेकिन इसके साथ साथ विराट कोहली का ये रिएक्शन भी काफी ज्यादा ट्रेंड होता है। बाय the way, अगर आप भी किंग कोहली के फैन हैं तो कमेंट करके जरूर बताएं।
नंबर टू, अगर बात वर्ल्ड की one of the fastest bowling lineup की बात की जाए तो उसमें सबसे पहला नाम आता है पाकिस्तान का। एंड पाकिस्तान से बॉलर से पंगा लेना किसी खतरे से खाली नहीं है, लेकिन यहाँ ओडियन स्मिथ ने पाकिस्तान के फास्टेस्ट बॉलर शाहीन अफरीदी से खतरा मोड़ ले लिया था। पाकिस्तान वर्सेस वेस्ट इंडीज के इस मैच में पहले तो ओडियन स्मिथ ने तीन बॉल पर बैक टू बैक तीन चौके जड़े थे और चौथी गेंद पर भी एक जबरदस्त सिक्स जड़ देते हैं, लेकिन अगली ही बॉल शाहीन अफरीदी इतनी खतरनाक डालते हैं कि ओडियन स्मिथ का मिडल स्टंप उखड़ जाता है और इस तरह अफरीदी अपना बदला पूरा कर लेते हैं। नंबर वन, दोस्तों फिलहाल अगर वर्ल्ड के one of the greatest bowler की बात करें तो उसमें सबसे ऊपर नाम आता है जसप्रीत बुमराह का। बुमराह की बाउंसर और यॉर्कर के सामने बड़े-बड़े दिग्गज भी पस्त हो जाते हैं। दरअसल बुमराह की बॉलिंग का एक डेंजरस लुक तब देखने को मिला जब इंडिया के सामने थी ऑस्ट्रेलिया की टीम, जिसमें ऑस्ट्रेलिया की तरफ से मिचेल स्टार्क और हेजलवुड खतरनाक बाउंसर की बौछार कर रहे थे। इवन पुजारा और शमी को तो उन्होंने इंजर्ड तक कर दिया था, लेकिन इसका पूरा बदला लिया बुमराह ने। जैसे ही ऑस्ट्रेलिया की टीम बैटिंग के लिए आई, बुमराह ने भी बाउंसर्स की बौछार कर दी और ऑस्ट्रेलिया बैट्समैन को पस्त कर दिया। यहाँ तक कि एंडरसन को तो उन्होंने अपनी बाउंसर से इंजर्ड तक कर दिया था। बुमराह ने इस दिन बता दिया था कि जस्सी जैसा कोई नहीं। तो इसी के साथ उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगी, इसलिए वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि ऐसी बेहतरीन वीडियोस आपको मिलती रहे।